Good morning friends, online learning channel में आप सभी का स्वागत है सत्तर शब्द प्रती मिनिट की गती से संपात के डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकेंड बाद स्टार्ट इस वक्त जब देश एक बार फिर आनशिक बंदी के दोर से गुजर रहा है कारोबार बाधित है दूसरे देशों से वैपार धीमा पड़ा है और वैश्विक रेटिंग एजन्सियां बार बार भारतिये अर्थववस्था को लेकर चिंता जता रही है तब मार्च महिने में और द्योगिक उत्पादन में 22 फीसद से अधिक के उच्छाल और अपरेल में खुदरा महंगाई में करीब एक फीसद की कमी दर्ज होना निश्चंद है राहत की बात है इससे यह साबित हुआ है कि भारतिये उद्योग जगत अनुकूल स्थीतियां मिलते ही फिर से अपनी रफतार पकड़ और गिरती अर्थववस्था को मजबूती दे सकता है पिछले साल पूर्ण बंदी की वजह से भारतिये अर्थववस्था बुरी तरे लड़कडा गई थी विकास दर चिंता जनक रूप से रिनातमक स्तर पर पहुच गई थी बंदी खुलने के बाद हालांकी सरकार ने उद्योग जगत को कई तरह के प्रोसाहन पैकेज दिये पर अनेक छोटे मनझूले और सुक्षम उद्योग बंद हो गए कारोबार ने अभी अपनी रफतार पकड़नी ही शुरू की थी कि कोरोना की दूसरी भ्याव है लहर आ गई और अर्थववस्था पर फिर से गंभीर चोट पहुचा दी ऐसे में बीच के दो महिनों मार्च और अप्रेल में उत्पादन और महंगाई के स्तर पर बहत्री भविश्य के लिए नई उमीद जगाती है अर्थववस्था को मजबूत बनाने में उत्योगिक उत्पादन की एहम भूमी का होती है सरकार इसी बात को लेकर उमीद बनाए हुए थी कि अगर उत्योगिक शेत्र संभल गया तो अर्थववस्था को हुए नुकसान की भरपाई जल्दी हो सकेगी इसी लिए उत्योगिक शेत्र को कई तरहा के प्रोसाहन पैकेज दिये गए बैंको को निर्देश दिया गया की वे करजो की शर्तें और नियम लचीला बनाएं और उत्योगिक शेत्र को संयोग प्रदान करें उसका असर भी दिखाई देने लगा जल्दी ही गिर्ती अर्थववस्था का रुख उपर की तरफ दिखना शुरू हो गया मार्च महिने में अकेले और द्योगिक उत्पादन में 22.4 फीसद का उच्छाल निश संधे उत्सह जनक है उत्पादन बढ़ने का अर्थ है कि बजार में मांग बढ़ रही है बजार में मांग बढ़ती है तो उससे नए रोजगार के अवसर भी पैदा होते हैं उससे लोगों की क्रैशक्ती बहतर होती है अर्थ ववस्था का यहे चक्र निरंतर संतूलित बना रहे तो विकासदर बहतर बनी रहती है इसके साथ ही महंगाई पर काबू रखा जाए तो लोगों का जीवन काफी आसान बना रहता है अपरेल में खुदरा महंगाई की दर पिछले महिने यानी मार्च के 5.52 परतीशत से घट कर 4.29 फीसद पर पहुच गई इसके पीछे अनाज, फल और सबजीयों की कीमतों में आई कमी बताया जा रहा है यहे तब है जब पिछले कुछ समय से पैट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार बढ़ोत्री हो रही है इस बार कोरोना ने फिर महामारी की शकल जरूर ले ली है पर पिछली बार की तरह कारोबारी गतिवीदियां पूरी तरह बंद नहीं की गई है कल कारखानों के बाहर ताले नहीं पड़े हैं दफ्तरों में सीमित ही सही कामकाज चल रहा है बाजार आंशिक रूप से ही सही खुले हुए हैं इसलिए ओद्योगिक उत्पादन और महंगाई के मामले में बेशक कुछ रुकावट आई है पर पिछली बार की तरह इनमें चिंता जनक आसंतूलन की संभावना नहीं है ओद्योगिक इखाईयों का परदर्शन थोड़ा बाधित जरूर होगा पर बड़े उद्योगों पर उतनी मार पढ़ने की आशंका नहीं है ऐसे में कोरोना की नई लहर के मधिम पढ़ते ही यहे शेत्र फिर से गती पकड़ेगा और अर्थववस्था को संभालने में मदद करेगा अगर सरकार महंगाई की दर को भी इसी तरह संतूलित रखने के परियास में सफल रही तो विकास दर को बढ़ाने और आम लोगों के जीवन की दुश्वारियां कम करने में काफी मदद मिल सकती है अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप जल से जल पा सकें धन्यवाद आपने हमारा चैनल से जल सकती है